बाग्यसाली हिस्त्रियों के लक्षण इनकी किस्मत से परिवार में भी बनी रहती है कुसहाली नमबर एक जिन हिस्त्रियों की आंके हिन्नी के समान और सफेद बाग के अंत में लाली मा लिये होती है वहे बड़ी बाग्यसाली और सुख भोग पाने वाली होती है नमबर दो जिनके जीव लाल और कोमल हो वह कुतो सुक भोगती ही है उसके परिवार वाले भी सुक भोगने वाले होते हैं नमबर तीन जिस इस्त्री की नाभी गहरी और अंदर से उठी हुई नहीं होती है वह हर सुक भोग को पाने वाली होती है नमबर चार नाके अगरभाग यानि आगे तिल का निसान धन संपत जीवन की निसानी माने जाती है नमबर पाँच पैरों में कमल चक्र और संग का निसान भोती ही सुप फलदाई माना जाता है यह श्वम या इनका पती उच्चा दिकारी बड़ा व्यापारी या बड़ा राजनीता होता है नमबर च्छे जिनकी एडी में सरपकार होता है और फटी होती है उन पर हमेशा ईश्वर की किरपा बनी रहती है नमबर साथ इस्तरी के पैरों में त्रिकून का चिन उनकी चतुराई का सुचक होता है यह अपनी बुद्धी और समझदारी से परिवार को कुसहल बनाती है नमबर आठ नाबे के नीचे तिल या मुस्का होना भी इस्तरी के भागिसाली और सुखी जीवन का संकेत माना जाता है नमबर नो समझदार साथ के अनुसा जिस इस्तरी के पैर का उठा धर्ती को इस पर्स करता है वह इस्तरी भागिसाली होती है दोस्तों अगर आपको ये बाती अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जै हिन जै भारत